Hi friends, नमस्ते, राम राम सा, minal's kitchen and more में आपका स्वागत है। Thank you friends मेरे वीडियोस को लाइक, शेयर और उस पर कमेंट करने के लिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो जल्द ही सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इससे मेरे जो भी नए अपडेट्स होंगे वो आप तक जल्दी ही पहुंच जाएंगे। और साथ ही मेरे फेसबुक पेज minal's kitchen को ज़रूर लाइक कीजिए। So thank you and let's begin.
कौन कहता है कि चॉकलेट केक को हम बिना अंडे के सॉफ्ट और स्पॉन्जी नहीं बना सकते। आज हम बहुत ही आसान विधि से इसको सॉफ्ट भी बनाएंगे और स्पॉन्जी भी बनाएंगे। बस लास्ट तक मेरा वीडियो देखते रहिए। सबसे पहले एक बोल में हम एक चलनी रखेंगे और उसमें मैदा डालेंगे one and one fourth cup जितना। अब हम इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे टू टेबलस्पून, इससे हमारा केक बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। और Cocoa Powder डालेंगे हाफ कप जितना। और यहाँ पर baking powder one teaspoon और बेकिंग सोडा हाफ टी स्पून डालेंगे और चुटकी भर नमक। इन सब चीज़ों को हम एकदम अच्छे से छान लेंगे। छानना बहुत ही ज़रूरी है, इससे जो हमारा बेस है बहुत ही इवनली बेक होगा। और लास्ट में जो हमारा एक्स्ट्रा Cocoa Powder जैसे पूरा उसको अच्छे से हमको चम्मच की सहायता से दबाते हुए अच्छे से छान लेना है। अब हम इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको साइड में रख लेंगे। तो यहाँ पर एक दूसरे बोल में हम वन कप जितनी पीसी हुई शक्कर लेंगे और अब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे हाफ कप जितना। ध्यान रखिए कि जो सारी सामग्री हम ले रहे हैं वो नॉर्मल टेम्परेचर पे हो, रूम टेम्परेचर पर हो। और इसको हम एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। और अब हम इसमें डालेंगे Vanilla essence. यहाँ पर मैंने ट्रांसपेरेंट वाला लिया है टू टीस्पून जितना। और यहाँ पर कॉफ़ी को मैंने two tablespoon warm water में डाइल्यूट किया है, तो इसको हम इसमें मिक्स कर लेंगे और इसको दूध के साथ थोड़ा सा मिलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर वन कप जितना दूध लिया है मैंने, बट इसको मैं धीरे धीरे करके ऐड करूँगी। और यहाँ पर हाफ टेबल स्पून जितना हम सिरका डालेंगे, विनेगर। अब इसको एकदम अच्छे से फेंट लीजिए। आप चाहो तो इसे बीटर की सहायता से भी अच्छे से फेंट सकते हो।
सो, यहाँ पर मैंने cooker रखा है प्रीहीट होने के लिए, उसकी जो विसल है वो और गास्केट निकाल दिया है और नीचे बेस में नमक और स्टैंड डाल दिया है। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पर पंद्रह से बीस मिनट के लिए प्रीहीट करने के लिए रखेंगे। और ये जो ड्राई सामग्री हमने तैयार की थी उसको अब हम वेट सामग्री में मिलाएंगे थोड़ा थोड़ा करके, और इसको बहुत ही जेंटली मिक्स करना है, बिल्कुल ही ज़ोर से नहीं करना है, इसको आराम से मिक्स करते रहिए। और हो सके तो स्पैटुला की सहायता से भी आप इसको मिक्स कर सकते हो अगर आप बीटर यूज़ नहीं करना चाहते हो तो। और इसको एक ही डायरेक्शन में घुमाना है, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है। तो ये हमने पूरा मिश्रण तैयार कर लिया है। यहाँ पर ये थोड़ा सा गाढ़ा रहेगा तो आप इसमें जो दूध बचा है हमारा उसको थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने चोको चिप्स डाले हैं कुछ, आप अपने हिसाब से ले सकते हो और इसको हल्का सा मैदे में कोट करके डालिएगा। और यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे। सो, यहाँ पर हम प्रेशर cooker में केक बना रहे हैं, आप चाहो तो इसको पैन या कढ़ाई में ही बना सकते हो। तो उसके लिए भी सेम ही प्रोसेस होगा, बेस में आपको नमक मिलाना रहेगा और स्टैंड रख के उसको प्रीहीट करेंगे। तो यहाँ पर हमारा थोड़ा सा दो टेबलस्पून जितना दूध रह गया है, आप चाहो तो वो भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने एक मोल्ड लिया है केक का, उसको ग्रीस किया है अच्छे से और बटर पेपर लगा दिया है मैंने, और उस पर थोड़ा सा Cocoa Powder छिड़का है और उसमें हम केक का बैटर मिला लेंगे और इसको एकदम अच्छे से टैप करेंगे हम लोग, कम से कम छः से आठ बार टैप करना है। और इसको हम cooker में डाल देंगे। सो, ये हमारा प्री हीटेड cooker है, इसको हम इसमें डाल देंगे और लगभग चालीस से चालीस मिनट तक हम इसको पकाएंगे। After forty five minutes you can see हम इसको टूथपिक की सहायता से चेक करेंगे। अगर ये चिपकता है इसका मतलब इसको थोड़ी देर और पकाना है, बट हमारा अभी यहाँ पर बिल्कुल ही तैयार हो गया है। इसको हम निकाल देंगे बहुत ही सावधानी से और इसको ठंडा होने देंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक, और उसके बाद आप उसका बटर पेपर निकाल दीजिए। देखिए बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी हमारा cakebase तैयार हो चुका है chocolate का। So make it and comment करके मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा और आपका केक कैसा तैयार हुआ है। Thank you so much and don't forget to subscribe my channel.